परिशिष्ट मैंडल का एक और नियम Another law of मैंडल मैंडल ने एक से अधिक लक्षनों के अनुआशिकी का अध्यान करने के लिए दो लक्षनों का अध्यान साथ साथ किया उधारण के लिए उन्होंने लगबक 600 बीजों में गोल और पीले कैपिटल आर आर कैपिटल वाय वाय दाने वाले बीज और जुरिदार हरे स्मॉल आर आर स्मॉल वाय वाय दाने वाले बीज के पौधों पर पर परागन करवाया जनक पौधे के दोनों गोण यानि गोल पीले या जुरिदार हरे शुद्ध थे इस तरह बने बीजों से जो पौधे बने उस सब में दाने गोल पीले थे यहां तो हम जानते ही हैं कि अगर दानों में गोल और पीले रंग के कारक प्रभावी हैं तो पहली पेड़ी में सारे पौधों में दाने गोल पीले होंगे capital R, small r, capital y, small y मेंडल को इसकी दूसरी पेड़ी में निम्न परिणाम मिले 315 में गोल पीले दाने, 101 में जुरिदार पीले दाने, 108 में गोल हरे दाने, 32 में जुरिदार हरे दाने इनका लगबग अनुपात निकाले तो 9 अनुपात, 3 अनुपात, 3 अनुपात, 1 निकला मैंडल के सामने सवाल था कि ये अनुपात के से आया यह तभी संभो था यदि इनकी पराकन और बिजान इस प्रकार बनेंगे Capital R, Capital Y, Capital R, Small Y, Small R, Capital Y, Small R, Small Y मैंडल ने यह निश्कर्ष निकाला की अलग अलग गोण एक दुसरे से स्वतंत्र रूप में अगली पीड़ी तक युगम को द्वारा पहुंचते हैं इसे को स्वतंत्र अप्यूहन Law of Independent Assortment का नियम कहा गया इसे को स्वत्तर अप्यूहन